Hello friends, welcome to your own channel daily stock. तो इस वीडियो में हम Bajaj Healthcare के Quarter 3 के रिजल्ट के बारे में बात करने वाले हैं और ये भी जानेंगे क्या अब आपको इसमें निवेश करना चाहिए या नहीं। तो ये पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं रोज़ आपको ये सारी अपडेट्स मेरे चैनल के ऊपर फ्री ऑफ कॉस्ट देने वाला हूं और आप मार्केट से भी अपडेटेड रहेंगे, क्योंकि आपको सारी न्यूज़ मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये देखिए, Bajaj Healthcare का जो नेट प्रॉफिट है वो 326% बढ़कर, 326% मतलब ये 3 गुना से भी ज़्यादा, 3 गुना मतलब अगर पिछले साल कंपनी 100 रुपये कमा रही थी तो इस बार 326 रुपये का कंपनी का मुनाफा हो गया है। तो ये देखिए, ये आपके लिए इजीली है, मतलब पिछले साल सपोज कंपनी ने 100 रुपये कमाए तो अभी 326 रुपये कंपनी ने कमाए। तो देखिए इतनी बढ़िया कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी हो गई है। और ये देखिए 26.42 करोड़ का कंपनी का टोटल मुनाफा निकल कर आया है, जो कि देखा जाए तो कंपनी का जो मुनाफा है वो एकदम बढ़िया है। और मेन बात यह है कि पिछले साल के मुकाबले कंपनी का मुनाफा 3 गुना हो गया है। अब मेन बात यह है कि इसका मुनाफा इतना नहीं बढ़ा है, इसका रेवेन्यू देखिए, रेवेन्यू में भी 81% का ग्रोथ है और वो हो गया है 180.07 करोड़। तो देखिए कंपनी के रेवेन्यू लगभग ऑलमोस्ट देखे जाए तो ऑलमोस्ट रेवेन्यूज भी डबल हो गए हैं और जो कंपनी का मुनाफा है वो 3 गुना से भी ज़्यादा बढ़ गया है। तो देखिए Bajaj Healthcare ने बहुत बढ़िया नतीजे पेश किए हैं और FMCG companies के अंदर अगर सबसे बढ़िया नतीजे किसी के हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पर देखा जाए तो वो है Bajaj Healthcare के। अब देखिए Bajaj Healthcare कौन से प्रोडक्ट बनाता है, देखिए आपको पता होना चाहिए Bajaj आलमंड ऑयल, Bajaj की क्रीम्स आती है, Bajaj की थोड़ी बहुत जो टैबलेट्स होती है Bajaj वो भी बनाता है। तो एक तरीके से ये पूरी कंप्लीट एक FMCG company है जिसके प्रोडक्ट मार्केट में खूब चलते हैं। इसका जो आलमंड ऑयल है, वो आलमंड ऑयल तो पूरे साल में मतलब हर साल बिकता है, हर साल मतलब पूरे साल बिकता है। अब देखिए कुछ प्रोडक्ट्स होते हैं जैसे बोरो प्लस हो गया, तो बोरो प्लस आपके विंटर सीजन में मेन बिकता है, उसके बाद विंटर वो समर सीजन में थोड़ा उसकी सेल्स कम हो जाती है। लेकिन इसका एक आलमंड ऑयल वाला जो प्रोडक्ट है उसका जो सेल्स होता है वो पूरे साल होता है। तो ये एक बहुत बढ़िया बात है इसके एक आलमंड ऑयल के प्रोडक्ट को लेकर। देखिए सिर्फ आलमंड ऑयल ही नहीं बनाता है, ये और भी 4-5 तरीके के ऑयल बनाता है। उसके अलावा इसकी जो टैबलेट्स होती है वो भी है, और उसके अलावा आयुर्वेदिक क्रीम्स, ये सब भी Bajaj Healthcare बनाने का काम करता है।
अब आप ये देखिए सेक्टर का पीई है 40.51 और आपको मिल रहा है 29.03 के पीई रेशियो पर। तो ये देखिए, और 4.31 का प्राइस टू बुक रेशियो इसका है, जबकि सेक्टर का है 4.91। तो देखिए अभी भी ये शेयर आपको सेक्टर के मुकाबले महंगा नहीं मिल रहा है, अभी भी इसमें वैल्यू बाकी है, अभी भी ये अंडर वैल्यूएशन पर आपको मिल रहा है। और जिस तरीके से इसकी प्रॉफिटेबिलिटी अभी बढ़ी है, अभी जैसे इसका 26 करोड़ का मुनाफा निकल कर आया है, तो इसका जो पी रेशियो है, प्राइस टू अर्निंग रेशियो, वो ईयरली बेसिस के ऊपर 20 हो जाता है। तो देखिए सेक्टर के मुकाबले ये लगभग आपको अभी आधे भाव पर ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है फंडामेंटली अगर देखा जाए तो। अब देखिए इसकी मार्केट कैप भी ज़्यादा नहीं है, सिर्फ ये देखिए आप 653 करोड़ की इसकी मार्केट कैप है। देखिए वैसे तो इसको फार्मा कंपनी के अंदर डाला गया है, ये एक तरीके की फार्मा कंपनी, क्योंकि इसके मेन हेल्थ केयर प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा आते हैं, लेकिन मैं इसको एफएमसीजी समझता हूँ। क्यों? क्योंकि देखिए इसके जो कुछ कुछ प्रोडक्ट्स है वो एफएमसीजी के ही है, मतलब जो रोज़ रेगुलर यूज में आते हैं, जैसे इसका ऑयल हो गया, फिर इसकी क्रीम्स वगैरह हो गई, तो वो लोग रोज़ लेते हैं। अब जैसे फार्मा कंपनीज के जो प्रोडक्ट होते हैं, तो आप देखिए आप बीमार होंगे तो ही मेडिसिन लोगे ना, तो इसीलिए मैं एक तरीके से इसको एफएमसीजी कंपनी समझता हूँ। अब देखिए एक स्मॉल कैप कंपनी है, लेकिन ये देखिए 413 करोड़ का इसलिए इसका पिछले साल टर्नओवर था और इस बार कितना है वो देखिए आप 180 करोड़ का सिर्फ एक क्वार्टर के अंदर। तो अगर आप इसको ईयरली बेसिस पर करेंगे तो कंपनी का टोटल रेवेन्यू लगभग निकल कर आता है, वो निकल कर आता है 720 करोड़ के लगभग का। तो देखिए पिछले साल के मुकाबले कंपनी का रेवेन्यू ऑलमोस्ट डबल भी हो सकता है ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर। और देखिए 720 करोड़ का कंपनी का सिर्फ रेवेन्यू है और कंपनी की मार्केट कैप देखिए 653 करोड़ की। तो देखिए इसमें एक अच्छी खासी वैल्यूएशन अभी नजर आ रही है। और मेन बात यह कि ये देखिए आप पिछले साल कंपनी ने पूरे साल का मिला के 22 करोड़ रुपए का मुनाफा कमाया था और इस बार 26 करोड़ का मुनाफा कंपनी ने सिर्फ एक क्वार्टर में कमा लिया है। तो अगर इसको आप ईयरली बेसिस पर करेंगे तो लगभग 100 करोड़ का कंपनी का मुनाफा निकल कर आता है और ईयरली बेसिस के ऊपर। तो देखिए कंपनी ने जो नतीजे पेश किए हैं मेरे ख्याल से बहुत ही बढ़िया बात है। और अभी इससे मेरे ख्याल से प्राइस टू इसका जो अर्निंग रेशियो निकल कर आता है वो भी एकदम सस्ता निकल कर आता है। फंडामेंटली इस शेयर में मुझे अभी वैल्यू नजर आ रही है। अब आप ये देखिए इसके रिजल्ट का जो शेयर का जो मतलब ये देखिए इसके नतीजे आने वाले थे फ्राइडे को, उसके उसी दिन ये देखिए 4.5% की इसमें बढ़ोतरी देखने को उसी दिन मिल गई। मतलब जैसे इसके नतीजे आने वाले थे वो मार्केट के अंदर से पहले से फैक्टर इन हो गया है। लेकिन अब आप ये देखिए 590 का इसका ऑल टाइम हाई है और आपको मिल रहा है 495 पे। मतलब अभी भी अपने ऑल टाइम हाई से ये आपको 15% डिस्काउंट पर ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है। और हाँ, मेन बात यह है कि जितना इसने अभी मुनाफा कमाया है वो इसने आज तक कभी नहीं कमाया है। तो ये देखिए, ये एक और अच्छी बात निकल कर आती है Bajaj Healthcare से। तो ये साफ साफ लॉन्ग टर्म के लिए मुझे Bajaj Healthcare एकदम बढ़िया लग रहा है और मेरे ख्याल से आपको आने वाले 3 या 4 महीने के अंदर ये आराम से अपना ऑल टाइम हाई काटता हुआ नजर आएगा और उसमें आपको आराम से 15 से 20% के रिटर्न मिल जाएंगे। तो देखिए, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स जो इसमें निवेश करना चाहते हैं वो भी इसमें पैसा डाल सकते हैं, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स भी इसमें पैसा डाल सकते हैं। अब बात आती है किस प्राइस पे। तो देखिए, मेरे ख्याल से जो अभी इसका करंट मार्केट प्राइस है वो एकदम बढ़िया प्राइस है, आप इस प्राइस पर इसमें निवेश कर सकते हैं। Bajaj Healthcare एकदम बढ़िया कंपनी है और मेरे ख्याल से लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव भी आपका होना चाहिए। लॉन्ग टर्म में आपके लिए ये मल्टी बैगर भी साबित हो सकती है। तो दोस्तों, अगर आपको Bajaj Healthcare के Quarter 3 के रिजल्ट के बारे में सब कुछ पता चल गया है और आपकी कुछ और क्वेरीज है और उसके रिगार्डिंग आप कमेंट कर सकते हैं, मैं ज़रूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और रोज़ इसी तरीके की अपडेट्स पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आपको रोज़ ये सारी अपडेट्स हमारे चैनल के ऊपर फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती रहेगी। Okay, thank you, have a nice day.